हेलो दोस्तों मैं स्वंद्र कुसाहिए सौगत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल डॉटनेट इंसूर्स में और फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम जानेंगे टॉफ फाइब इन्फोर्मेशन टेक्नोलीजी जॉप्स इन फ्यूचर जिया दोस्तों अगर आप अ सबस्क्राइब कर लीजिए साथ साथ में बेल आइकान पर भी हिट कीजिएगा जिससे की नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिक्रिक्शन सबसे पहले आप तक पहुंचे तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में और जानते हैं टॉफ फाइब इन्फोर्मेशन टेक्नोल देटाबेस एडमिनिस्टेटर एक बहुत ही रिस्पेक्टिव जॉब है हमारी इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी फिल्ड के उपर क्योंकि डेटाबेस कलेक्शन जो पूरा कबर करके और उसको मैनेज्ट यो हमें करके रखना होता है वो एक डेटाबेस एडमिनिस्टेटर का अगर आप चाहते हैं कि आपके पास में यह सब क्वालिटी हैं कि आप एक डेटाबेस एडमिनिस्टेटर बन सकते हैं तो यह ऑप्शन आगे फ्यूचर में आपके लिए काफी बहतर हो सकता है इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी में जॉब पाने का यस्ट्रेंड बाढ़ते ह है आपकी IT फिल्ड के उपर क्योंकि जिस तरीके से हमारा पूरा वर्क इंटरनेट के उपर है, क्लाउड के उपर है और वहाँ पे जरूरी है कि हमारे जो भी हमारे डिजिटल प्रॉडक्ट हैं या जो भी हमारे वैबसाइट्स हैं एप हैं इन सभी की सिक्वरिटी को भी ह हमें ध्यान में रखना होगा तो यहां पे हमारा एक साइबर सिक्वर्टी इंजिनियर जो है वो काफी हेल्फुल होता है जो कि हमारे इन सभी प्रॉडक्ट की सेफ इनको रखता है तो अगर आप चाते हैं कि फ्यूचर में एक साइबर सिक्वर्टी इंजिनियर आप बनना रह सकता जहां दोस्तों नंबर 3 पे जो हमने आपके लिए रखा है वो है software developer जहां software engineer software developer यह number 3 पे opposition पे है आपके लिए अगर आप चाहते हैं information technology में अपना career बनाना तो software developing में आप जा सकते हैं जहां पे की बहुत अच्छी demands इनकी है और यह demands कभी भी कम होने वाली नहीं है क्यों तो एक अच्छा career option है आपके पास अगर यह सबी skills हैं कि आप बन सकते हैं एक software developer तो आप पीछे मत रहिए सोचिए प्लान कीजे और इन IT information technology की jobs में जो software developer की job है यह आप पास सकते हैं अगर आप इसे बनना चाहते हैं यह friends आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं number two position की तरफ कि number two पे हमने आपके लिए information technology jobs के उपर जो रखी है वो है दोस्तो आपके लिए mobile applications developer जिस तरीके से mobile का यूज बढ़ता जा रहा है mobile applications की demand बढ़ती जा रही है और इनकी popularity बढ़ती जा रही है वहाँ पे एक mobile app developer की demands उतनी ही तेजी से बढ़ रही है तो काफी best field है और काफी अच्छा है कि अगर आपके पास में qualities हैं कि आप एक mobile app developer बन सकते हैं तो आपको पीछे नहीं रहना चाहिए information technology में आने के लिए अगर आप एक mobile app developer बनते हैं तो आपके पास में बहुत अची opportunities होती हैं आगे career में और आप काफी जा सकते हैं इस field में एक mobile app developer बनने के बाद yes friends बढ़ते हैं हमारे आखरी position जो कि number one पे हमने आपके लिए रखा है information technology की jobs के बारे में जो number one पे जो job है दोस्तों वह है web developer जी है दोस्तों web developer website developer बहुत ही तेजी से इनकी demands बढ़ रही है क्योंकि आजकल हमारा जितना भी workout ह वो online हैं हमारी website हैं online platforms हैं तो online अगर हमें अपने business को करना है तो वहाँ पे हमें एक website की जरुत होगी और website developer की demands उतनी ही तेजी से बढ़ रही है तो information technology में website developer की demands बहुत तेजी से ग्रो कर रही है friends और एक बहुत ही बहतर career option है जहाँ पे कि after just 10 plus 2 के बाद भी आप एक website developer बन सक सकते हो और इस industry में एक अच्छा खासा मुकाम आप हासिल कर सकते हो by the web developer के जरिये तो दोस्तों यह थी आपके लिए top 5 information technology jobs for future जिनका की future काफी bright है आगे coming years में और आगे जिस अरीके से technology change हो रही है digitalization काफी तेजी से बढ़ रहा है इन jobs की demand उतनी ही तेजी से बढ़ने वाली है तो अगर कोई भी skills कोई भी quality है आप में इस इन course को इन jobs को पाने की तो जरूर उस पे काम कीजे और अपने लिए एक space बनाएए information technology के उपर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो like और share जरूर कीजेगा और अगर आपके इनके इस वीडियो का blog भी अगर आप पढ़ना चाते हैं तो आप हमारी website www.indianidexperts.com पे जाके इसका पूरा blog पढ़ सकते हैं जहां पर की पूरी details में हमने इसको describe किया हुआ है और आप हमें tag on कर सकते हैं हमारी social media pages, facebook, twitter, instagram किसना साथ आप अगर सीखना चाते हैं इन courses को तो आप हमारे .NET Institute को हमारे साथ join कर सकते हैं और दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर आपसे मलाकात होगी तब तक के लिए जय हिन जय भारत